सो गाइस अभी शाम के पौने सात हो गए और मैंने अभी तक टैंक सेटअप ही नहीं किया है। सो, अभी मैं टैंक सेटअप करूँगा। एक्चुअली मैं किसी काम के वजह से बाहर गया था, तो मैं अभी टैंक सेटअप करूँगा। सो, सैंड मेरी यहाँ पे है, इसके अंदर सैंड है, यहाँ पे टैंक में बाहर से लेके आऊँगा। अभी ज़रा लाइट देख सकते हो, उजाला है। सो, इसके लिए मैं बाहर करता हूँ। एक्चुअली घर के अंदर ना मेरे प्रॉपर लाइटिंग नहीं है, सो बराबर दिखेगा नहीं तुम लोगों को। और सो यही है, और कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो अभी करते हैं। और मेरे को एक चीज़ और भी दिखाता हूँ, रुको तुम लोग को।
Two thousand years later.
सो ये मेरा वाटर देख सकते हो, हमारी गप्पी फ्राइज का। ये पानी पता नहीं गंदा तो हुआ है, ऐसे गंदा है एज it is. मतलब मैंने इसको दो दिन पहले ही चेंज किया था, बट फिर भी इसमें अभी भी इतनी गंदगी क्यों है, I don't know. सो इसको तो मैं नहीं करूँगा। इसके अंदर की गप्पी फ्राइज़ दिखा रहा हूँ कि कितनी बड़ी हो गई है। मेरे को लगा नहीं था कि इसमें से कोई बचेगी, बट ये ज़्यादा ही अच्छी ग्रो हो गई है। और और एक चीज़ दिखाता हूँ। और बच्चा हमारा ये वाला टैंक जिसके अंदर आ गए हैं काफ़ी सारे मॉस्क्यूटो लार्वास। सो मैंने सोचा है कि इसके अंदर मैं मॉलीज़ रखूँ, because exotic guppies हमारे यहाँ पे है नहीं कहीं पे। सो मेरे को एग्जॉटिक गप्पीज़ का ऑर्डर देना पड़ेगा। उससे अच्छा मैं सोच रहा हूँ कि मैंने मॉलीज़ अभी तक कभी रखी नहीं है। सो इसके अंदर देखो कितने अच्छा, मतलब इतने ही वाटर में, because अभी मैं इतना ही वाटर रखूँगा क्योंकि बारिश का टाइम आ गया है। तो बारिश के टाइम में मतलब समझो ये ढक के भी रखा तो पानी होता ही रहेगा, तो ओवरफ्लो ना हो जाए इस वजह से मैंने इसको ऐसे ही है। बट इसके अंदर तुम देख सकते हो मॉस्क्यूटो लार्वास, जैसे कि देख रहे होंगे तुम लोग को। सो इसके अंदर काफ़ी मॉस्क्यूटो लार्वास है। सो अभी पहले मैं सैंड निकालता हूँ और उसके बाद सैंड कहाँ पे है। सो यहाँ पर है हमारी, कहाँ गई या, देख सकते हो सैंड काफ़ी गंदी हो गई है, वाइट वाली। ये हमारी स्पेशली पोलार पैरट्स की सैंड है, तो अभी मेरे को इसको भी क्लीन करना है। सो ये सैंड में रखूँगा, यहाँ पे रखूँगा पाइप, ये सैंड लूँगा, यहाँ पे इस टेबल के ऊपर रखूँगा हमारा टैंक, फिर इसके अंदर से सैंड वॉश और ये सब करके हमारा सब रेडी हो जाएगा। और बस इतना ही, तो अभी के लिए इतना ही करते हैं। और ये देखो हमारी बूज़ो कैसे चिल मार रही है, सो इसको चिल मारने देते हैं और हम दूसरा काम करते हैं। भाई देख नहीं रही है, सो रही है, छोड़ो इसको। तो अभी हम लोग पहले टैंक लेकर आते हैं और उसके बाद दिखाता हूँ तुम लोग को। सो अभी हमने हमारे टैंक को ये कर दिया है। देखो इसके जो कल मैंने पूरी वीडियो में दिखाया था कि बैकग्राउंड मैंने कैसे बनाया, तो देखो पीछे से ये ऐसे दिखेगा, तो पीछे से कौन देखता है।
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का, ये अश्लील है ये लौंडा।
तो जोक सपाट पीछे से वैसे ही है। तो टेप आगे से मैंने नॉर्मली थोड़ी इतने ढंग से नहीं मारी है, तो मेरे को अभी इसको ये लेवल को लाइन को क्लीन करना है। इस पे वाटर के थोड़े ये आ गए और यहाँ पे I think एक स्क्रैच या फिर क्रैक आ गया है हल्का सा, और नोटिस किया होगा, तो ये इतना मतलब का नहीं है। सो मैं अभी इसको क्लीन कर लूँगा। और पहले मैं अभी हमारी जो सैंड है पहले मैं इसको क्लीन करता हूँ। इसमें बहुत ज़्यादा गंदगी आ गई है, पता नहीं कैसे। तो पहले मैं सैंड को क्लीन कर लूँगा, उसके बाद सैंड मैं इसमें डायरेक्टली डाल दूँगा और सब ख़त्म। दो मिनट का काम है, इसमें ज़्यादा देरी की नहीं बात है। मार्केट में पहले सैंड ले लेते हैं। तो अभी मैं सैंड ले लूँ कैसे, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। थोड़े टाइम के लिए मैं वीडियो बंद करता हूँ क्योंकि सैंड मेरे, मैं अभी यहाँ पे अकेला हूँ, मेरे हेल्प के लिए कोई है नहीं। तो पहले मैं इसको सैंड को डाल दूँगा, फिर आपको दिखाता हूँ।
Two thousand years later.
इतनी सैंड भर चुकी है, अभी हमें इसे क्लीन करके डायरेक्टली हमारे aquarium में डालेंगे। उसके बाद थोड़ा सा वाटर चेंज और हमारा काम हो जाएगा। सो मैं इसको डायरेक्टली नल पे जाऊँ या फिर पाइप लगा के, चलो डायरेक्टली इसको नल पे जाके वॉश करते हैं। चलो, बट नहीं, मैं सोच रहा हूँ दस लोगों को क्या दिखाना, अकेले में जो काम हो सके तो दस लोगों का क्या दिखाना, वरना नज़र लग जाती है ऐसे कामों पे। तो मैं पाइप ऑन करता हूँ। ओहो, पानी बहुत तेज़ आ रहा है, बहुत हार्ड। जैसे कि देख सकते हो पानी पूरा बाहर आ रहा है। और मैं नीचे से ये कर रहा हूँ कि जितनी भी गंदगी हो वाटर की वो निकल जाए इसके अंदर से, और जल्दी जल्दी से कर देता हूँ। पता नहीं पानी को भी क्या अटक अटक के आ रहा है। देखो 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 देखो, और ये हो गया। देखो कितनी गंदगी है, बाप रे। सो बाहर रखने का ना यही यही इशू होता है बाहर रखोगे तो, कि सैंड का। ये देखो, हाँ ये दो तीन जो बड़े पत्थर है ये पहले निकाल लेता हूँ। ये मिक्स हो गए होंगे, ये सीमेंट है एक्चुअली जो मैंने पिछले प्रोजेक्ट। अभी मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ। पहले जो ग्लास है साइड बाय साइड जितनी भी ग्लास है सारी ग्लासेस को क्लीन कर लेता हूँ अच्छे से, because हाँ जो मैंने अपने पिछले टर्टल पॉन्ड में जो यूज़ किया था ये वो वाले हैं, तो सीमेंट भी साथ में आ गए थे। मेरे को यही नहीं रखना चाहिए था I think. तो अभी मैं सैंड इसके अंदर एक एक करके लगा देता हूँ कुछ इस तरह से।
जो नीचे की लेयर है हमारी सैंड से कवर होनी चाहिए फॉर अ रीज़न, because तो मैं ऐसे दिखाता हूँ ना, ऐसे वन साइड का, क्योंकि मैं कितना ही दिखा दूँ अच्छे से दिखेगा तुमको। सो वन साइड सैंड रहेगी तो उससे मतलब मैंने मोस्टली जहाँ पे भी देखा है वहाँ पे आ, अपने पोलार पैरेट्स के लिए हमेशा वाइट सैंड का ही बैकग्राउंड यूज़ होता है, मतलब वाइट सैंड ही यूज़ होती है। सो मैंने भी सोचा क्यों ना वाइट सैंड ही यूज़ किया जाए, जिससे एक होमीनेस वाली फीलिंग आ जाएगी। रुको अपर साइड से दिखाता हूँ तुमको। सो यहाँ तक मैंने सैंड रख दी है। एक्चुअली में मैंने कुछ ज़्यादा ही सैंड ले ली थी, बट कोई ना, हम इसकी एक अच्छी सी लेयरिंग कर लेंगे। हम्म, और ये टैंक वैसे इतना मगजमारी वाला काम नहीं है, फटाक से हो जाता है। इसमें इतना टाइम टाइम लेने वाला ये कुछ काम नहीं है। तो जैसे कि तुम देख सकते हो, और ये है इसका फ्रंट व्यू और बैक व्यू तो देख लिया। तो वापस से एक बार हम डालते हैं सैंड थोड़ी थोड़ी जगह पे जहाँ पे हमें लग रहा है ऐसे कम है। जैसे कि मेरे को अभी देखने से पता चला ये कॉर्नर एक हो गया, यहाँ यहाँ यहाँ, और ऐसे थप्पा थापी मारते हैं वैसे वैसे कर लेंगे एकदम प्लेन साइड। ये जो ब्लैकनेस है ये बीच बीच में जाती रहेगी, समय के साथ ये भी निकल ही जाएंगे, पता नहीं अभी ना निकले तो भी इतना गंदा तो लग नहीं रहा है। हम्म और ये हमारा लुक रेडी है। वैसे अभी मेरे को बस इसमें एक फ़िल्टर लगाना है। देखो पोलार पैरेट की ब्रीडिंग करवाने के लिए, मतलब वैसे तो मेरा मेन मोटिव ये लोग की ब्रीडिंग का ही है, बट जैसे कि मैं जहाँ तक जानता हूँ तो ये वन फीट का टैंक मैंने aquarium वाले से भी पूछा तो उसने भी बोला कि ये ठीक है, और फिर मैंने भी वीडियोस में देखा है तो इतने टैंक में देखो दो पोलार पैरेट के लिए बस है, इनफ स्पेस है। मैं बीच में एक मटकी रख दूँगा और ऑक्सीजन पाइप यहाँ से हो गया है, तो अभी इसको घर में लेके जाते, एक मटकी डालते और थोड़ा सा वाटर ऐड करते और फिर दिखाता हूँ। और ये बची हुई सैंड अभी हमारे किसी काम की नहीं है तो इसे वापस से रख देंगे वहीं पे जहाँ पे थी। इसको तो मैं बाद में रख दूँगा, तो पहले हमारे टैंक को लेके चलते हैं।
तो हमने इसको अभी बेटा फिश के टैंक के बाजू में ही रखा है। हमारी बेटा फिश यहाँ पे ये टैंक, और ये खाली है। इसको कमेंट सेक्शन में बताना कि इसमें मेरे को कौन सी फिशेस रखनी चाहिए और को कैसे डेकोरेट करना है। बाकी इसका तो मेरा हो गया है सेटअप रेडी। अभी बस मैं इसको धो के इसके सेंटर में रखूँगा कुछ ऐसे जिससे पोलार पैरेट एग्स दे सके। मैंने काफ़ी वीडियोस में देखा है वैसे तो। और पहले इसमें वाटर भर देता हूँ, उसके बाद करता हूँ, तो देखते रहो। अभी मैं इस मटकी को वॉश कर लेता हूँ अच्छे से और इसको रख दूँगा फिर टैंक के अंदर। सो मैं पहले ये कैरी बैग यहाँ पे डाल देता हूँ, जिससे कि सैंड हमारी इधर से उधर ना हो जब मैं वाटर फ्लो डालूँगा तभी। जैसे कि देख सकते हो वाटर ऐड होना चालू हो गया है और मेरा मैंने जो आइडिया यूज़ किया वो काफ़ी काम में आ गया, because देख सकते हो अभी सैंड यहाँ से बिल्कुल भी नहीं हिल रही because of carry bag. So अभी इसको भरने में थोड़ा टाइम लग रहा है, मैंने कुछ ज़्यादा ही पानी भर दिया। देखो ये भी वन फीट का है, बट इसका वाटर लेवल यहाँ तक है बेटा फिशेस की breeding tank का। इनकी ब्रीडिंग की हालचाल तो मेरे को दिख ही नहीं रही है, कभी करते कभी नहीं, तो उनको छोड़ो। और यहाँ पे देखो इसका वाटर लेवल थोड़ा ज़्यादा हो गया है। अभी मैं शायद से कैरी बैग से निकालूँ तो कम हो जाए, बट नहीं, ये और ही ज़्यादा हो गया। ये मटकी में थोड़ा सा ऑक्सीजन, हाँ थोड़ा सा ऑक्सीजन हो गया था इसमें, इसके लिए तो अभी ये हो गया है। तो अभी मेरे को बस इसमें क्लोरीन डीक्लोरिनेटर डालना है और उसके बाद मैं इसमें ऑक्सीजन लगा दूंगा। वो ढक्कन, पहला ढक्कन मैंने डाल दिया था, वो मैंने शॉर्ट्स के लिए रखा था, और ये दूसरा। सो अभी हमारे पास ये वाली लाइट है, तो अभी ये हम लाइट लगा देंगे, उसके बाद ऑक्सीजन अभी हम चला देंगे कुछ टाइम के लिए, जिससे कि डी क्लोरीन जो हमने डाला था वो अच्छे से वाटर में मिक्स हो जाए वैसे। सो मैं ये सोच रहा हूँ कि आ, देखो मेरे पास दो ये वाले मोटर तो दो है, बट उससे तो मैं सिर्फ दो टैंक को कंट्रोल कर पाऊँगा ना, और एक टैंक के लिए मेरे को और एक लेना पड़ेगा। उससे अच्छा मैं एक मोटर से दो टैंक को कंट्रोल करूँगा। और ये पाइप भी हमारे जो बाइजा साई aquarium से मैंने जो लिया है, उन्होंने पाइप भी देख सकते हो बहुत ज़्यादा बड़ी दी है। सो मैं इससे ये पाइप हमारे यूज़ में भी अच्छे से आ जाएगी, because हम fish tank है उसमें हम कर लेंगे, इसका दो ये पाइप का दो हिस्सा करके कर लेंगे। तो इसके पीछे मैं एक स्पेसिफिक वीडियो बनाऊंगा। अगर तुम लोग इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बोलो और इस वीडियो पे हंड्रेड लाइक्स करो तो। सो, अभी मैं ये स्टोन यूज़ करने वाला हूँ because इसके ऊपर, और मैं ये टैंक में यही स्टोन यूज़ करूँगा। तो मैंने इसको अभी अच्छे से वॉश करके आ गया और मैंने पाइप यहाँ पे कनेक्ट कर दिया और अभी मैं स्टोन को इसमें कनेक्ट कर दूँगा और फिर मैं आपको ऑन करके सब दिखाता हूँ। सो गाइज़ मैंने अभी अभी आप लोग देखना कि इसका लुक क्या आएगा, क्योंकि बाद में मैंने वाटर ये किया था, थोड़ा सा वायरिंग प्रॉब्लम है, बाकी कुछ नहीं। अभी रेड में है, बाद में कलर चेंज हो जाएगा इसका भी। मैं एक काम करता हूँ, पहले रुको मैं दिखा। अभी तुम लोग देख सकते हो इसका लुक क्या ही खतरनाक आ रहा है, एक नंबर। देख सकते हो ऑक्सीजन के बबल्स भी कितने। और मैं मोटर, अगर यहाँ पे एक बटन है I think fast और स्लो करने का, सो, अभी ये मीडियम में है I think, और अब भी ये फास्ट हो जाएगा, बट हमें इतना फास्ट नहीं चाहिए, हमें एकदम नॉर्मल सा चाहिए कुछ ऐसे लुक के लिए। और ये बहुत ख़तरनाक लुक दे रहा है भाई हमारे। अभी मेरे को वेट ही नहीं हो रहा है कल का, कल मैं इसमें पोलार पैरट्स ला के डालूंगा और देखूंगा इसका लुक फाइनल कैसे आएगा। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, और इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, ताकि हम ऐसे ही आ, ताकि हम ऐसे ही आप सभी के लिए वीडियोस बनाते रहे। So stay tune next video के लिए। तो बाय बाय।